अच्छा दोस्तों, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं अभाज्य गुणनखंड क्या होता है, prime number क्या होता है, रूढ़ संख्या क्या होता है, सब दोस्तों एक ही होता है, ठीक है ना। और prime number के बारे में आप लोग जानते हैं, ठीक है, दो होता है, तीन होता है, पाँच होता है, सात होता है, दोस्तों आप लोग जानते हैं। लेकिन हम लोग आज इसके बारे में जिक्र नहीं करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग जो है कंपटीशन के लेवल का एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम लोग इस तरीके से पढ़ेंगे ताकि एग्ज़ाम में कोई हमसे प्रश्न भी करे, ठीक है, तो नॉर्मल सवाल तो बच्चा बच्चा लगा लेगा, ठीक है। लेकिन हम लोगों को देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे सवाल में ये बोल दिया कि 20 के पावर 4 है, ठीक है, 20 के पावर कितना है, 4 है, इंटू सेवन के पावर 11 है, ठीक है, उसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बताइए। या बोल रहा है 30 के पावर सेवन इंटू बाईस के पावर फाइव इंटू थर्टी फोर के पावर कितना, इलेवन है, मतलब ग्यारह है, ठीक है, उसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या होगी। और दोस्तों ये जो अभाज्य संख्या जो होती हैं इसके बारे में दोस्तों हम जिक्र नहीं करने वाले हैं क्योंकि आप लोग जानते हैं, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिए, अब ऐसे सवाल जब आते हैं तो मेरी बात जो है सिर्फ 10 सेकेंड या 20 सेकेंड दोस्तों सुन लीजिए। देखिए क्या करना है, पहले जो है हम लोग क्या करेंगे, उसका खंड करेंगे, खंड कर लिए, अब उसको गिनो कितना है, गिन लिए 3 4 5 6 जो भी होगा कर लिए। अब उसके बाद जो है उसके पावर की तरफ देखो कि वहाँ पे पावर कितना है, बस जितनी संख्या होगी और उस पावर से गुणा कर देना मेरे भाई, और उसको जोड़ देना, ताबड़तोड़ में निकल के आएगा, न कोई कोर्ट होगी न कोई सुनवाई होगी, सिर्फ दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, ताबड़तोड़ होगा, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पर दिया हुआ है 20 पावर कितना है, 4 है, और यहाँ पे हो गया 7 की पावर कितना, 11 है, ठीक है। अब बताओ इसका तुम खंड करोगे ना तो क्या होगा, चार पाँच बीस होगा, फिर खंड करो तो यहाँ पे होगा टू इंटू टू, ये चार हो गया ना, और ये हो गया फाइव हो गया, ठीक। अब देखो यहाँ पे कितना पावर है, 4 हो गया, ये इसका बच्चा बच्चा जानता है, इसका कुछ नहीं होगा, बताइए कितना होगा, सेवन की पावर इलेवन ही होगा, ठीक है ना, तो इसका खंड मत कीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर संख्या कितनी होगी बताइए, 1 2 3 है ना, तो यहाँ पे 3 हो गया। अब बस इसके पावर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना होगा बताइए, 12 हो गया। और देखिए इसकी संख्या कितनी है बताइए, 1 है ना, 1 का गुणा कर दो 11 में, कितना होगा बताइए, 11 होगा। अब जोड़ दो मेरे भाई, जोड़ो, जवाब हो जाएगा 23, ठीक है ना। इस प्रकार से अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी बताइए, 23 होगी। आप मुझसे ये सवाल कर सकते हो, क्या हम इसको 2 के पावर 2 नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हो, लेकिन वहाँ पे गिनती कितना करोगे, 2 करोगे, ठीक है। और ये एक ये हो गया, 3 हुआ ना, 3 हो गया, और इसके पावर से मल्टीप्लाई करके जोड़ दो, आपका ताबड़तोड़ सवाल लग जाएगा, ठीक है ना। अब देखो इस सवाल को यहाँ पर देखो, कुछ लोगों को आ गया होगा, कुछ लोगों को नहीं आया है, तो कोई बात नहीं, एक सवाल और देख लीजिए। अब आइए लगाते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है। देखिए देखिए कुछ लोगों को आ गया होगा, कुछ लोगों को नहीं आया होगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लिख दिए 30 हो गया, और ये 22 हो गया, और ये है 34 हो गया, लेकिन इसके पावर में कितना है बताइए, यहाँ पे 7 है, ठीक है ना, और ये कितना है, फाइव हो गया, और कितना है, इलेवन हो गया। करना कुछ नहीं, इसका खंड करो, ये तो बच्चा बच्चा कर लेगा। बताइए तीस है ना, तो दो से करो तो हो जाएगा पंद्रह, फिर तीन से करो और ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, ठीक है ना। इसका पावर कितना है बताइए, सेवन हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, बाईस ना, तो क्या होगा बताइए, ग्यारह दूना के बाईस, मतलब यहाँ पे हो जाएगा टू और इलेवन हो गया, ठीक है। पावर कितना बताइए, फाइव हो गया। अब बताइए यहाँ पे क्या लिखोगे, सत्रह दूना के क्या होता है, चौंतीस होता है ना, तो यहाँ पे हो गया सत्रह गुणे दो हो गया। पावर कितना बताइए, इलेवन हो गया। अब बताओ संख्या गिनो, वन टू थ्री, ओ यहाँ पे कितना है, थ्री है, मल्टीप्लाई करो कितना होगा बताइए, इक्कीस होगा, प्लस कर दो। यहाँ पे देखो कितना है, दो है ना, तो टू का मल्टीप्लाई फाइव में कर दो, बताइए कितना होगा, जवाब हो जाएगा टेन, दस होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर भी कितना है, दो है संख्या है, और इसका गुणा करो मेरे भाई, हो जाएगा बाईस, ठीक है ना। अब इसको जोड़ दोगे आपका ताबड़तोड़ जो है जवाब निकल के आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया बत्तीस और बीस कितना होता है बताइए, होता है बावन, ठीक है ना। और यहाँ पे हो जाएगा तिरपन, ठीक है, जवाब हो जाएगा दोस्तों तिरपन। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी बताइए, तिरपन होगा। करना कुछ था नहीं ना, देखिए सिंपल सवाल जो है आप अपने तरीके से लगा लेंगे, ठीक है ना। और एक ट्रिक भी आप जानते हो कि एक से पच्चीस के बीच में क्या होता है, एक से पचास के बीच में कितना होता है, तो ये सब जानते हो मेरे भाई, हम इसको क्यों बताएं, ठीक है ना। लेकिन हम यहाँ पर ये बताए हैं कि जैसे मान लीजिए सवाल को घुमा फिरा के दे दे पेपर में कि आप मुझे बताइए ऐसे सवालों में अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी, तब क्या करोगे, करना कुछ नहीं है, सिर्फ ताबड़तोड़ में M K Jaiswal hashtag one हज़ार ताबड़तोड़ रिवीजन को याद करेंगे और आप ताबड़तोड़ लगा लेंगे, ठीक है दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, आपका दिन शुभ, धन्यवाद, ठीक है। हम फिर मिलते हैं नए वीडियो में।